हम पढ़ रहे थे डी फार्मा फर्स्ट ईयर की फार्मास्यूटिक्स का चैप्टर DRYING के बारे में। इससे पहले हमने पढ़ लिया था DRYING क्या होता है और DRYING के इक्विपमेंट कौन कौन से थे। इक्विपमेंट में हमने पढ़ लिया था tray dryer, fluidized bed dryer और फ्रीज ड्रायर। आज हमें पढ़ना है स्प्रे ड्रायर। तो जो स्प्रे ड्रायर का प्रिंसिपल है, in spray dryer the fluid to be dried is atomized into fine droplet. मतलब जो इसमें क्या होता है, जो हमारा लिक्विड होता है या फिर कह सकते हो जो हमारा सॉलिड होता है, उसमें जब लिक्विड कंटेंट ज़्यादा होता है तो इस स्प्रे ड्रायर के थ्रू जो लिक्विड होता है वो फाइन ड्रॉपलेट्स में ब्रेकडाउन या फिर टूट जाता है। अगला पॉइंट है the droplet throw in moving steam of hot gas. इसमें क्या होता है, जो ड्रॉपलेट बनते हैं वो क्या करते हैं, वो गर्म हवा के साथ मूव करते हैं इक्विपमेंट में। अगला पॉइंट है temperature of droplets immediately increase and get dried in the form of spherical particle. जब जो हमारी हॉट गैस होती है उसका टेम्परेचर क्या होता है, बहुत ही ज़्यादा होता है, तो जो हमारे लिक्विड के ड्रॉपलेट बनते हैं वो तुरंत ही क्या हो जाते हैं, हीट हो जाते हैं और हीट होकर वो वेपर फॉर्म बनकर बाहर निकल जाता है। मान लीजिए ये आपका इक्विपमेंट है, ये हमारा इक्विपमेंट होता है। ये इक्विपमेंट के दो पार्ट्स होते हैं। पहला तो एक होता है इस साइड और एटोमाइजर और इधर होता है साइक्लोन सेपरेटर। इधर क्या होता है, साइक्लोन सेपरेटर। अब यहाँ पर क्या होता है, यहाँ से हमारा लिक्विड फीड होता है, यानी जो हमारा मटेरियल होता है उसको ड्राई करना होता है, हम यहाँ से फीड करवाते हैं और यहाँ से क्या होता है, गर्म हवा जाती है। लेकिन यहाँ पर क्या होता है, एक लगा होता है हमारा एटोमाइजर। एटोमाइजर का काम ये होता है कि जो लिक्विड और सॉलिड का मिक्सचर आ रहा है वो यहाँ उसको मतलब क्या करता है, ये इतनी तेज़ी से राउंड करता है कि जो हमारा लिक्विड होता है वो छोटे छोटे ड्रॉपलेट्स में ब्रेकडाउन या फिर टूट जाता है। और इधर से हमारी क्या आती है, हॉट गैस। तो जो हॉट गैस आती है वो यहाँ पर बहुत तेज़ी से राउंड करती है और जो हमारा लिक्विड होता है वो भी यहाँ पर राउंड करता है। तो जब हॉट गैस और लिक्विड जब आपस में मिल जाते हैं तो जो हमारा लिक्विड होता है वो वेपर फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है। फिर यहाँ से क्या करता है, यहाँ से राउंड करता हुआ यहाँ पर हमारा जो वेपर होता है वेपर यहाँ से निकल जाती है और जो हमारा सॉलिड पार्टिकल होते हैं वो यहाँ पर आके इकट्ठा हो जाते हैं। तो ये होता है हमारा ड्राई प्रोडक्ट।
तो ये उसकी वर्किंग हो गई। प्रिंसिपल हमने ऊपर पढ़ लिया, ये हमारी होगी वर्किंग, लेकिन आगे भी चल के देखते हैं। अब बात करते हैं कंस्ट्रक्शन की। It consist of a large cylindrical drying chamber with a short conical bottom made up of stainless steel. ये जो हमारा पूरी असेंबली होती है ये स्टेनलेस स्टील की बनी होती है और इसमें सिलेंड्रिकल शेप का ये बना हुआ होता है और इसमें दो चैम्बर होते हैं जिन्हें कहते हैं हम, एक होता है हमारा एटोमाइजर और दूसरा हमारा होता है साइक्लोन सेपरेटर। दूसरा है, अगला पॉइंट हमारा है diameter of drying chamber range about 2.5 to 9 metre. जो हमारा DRYING चैम्बर होता है, जो उसका डायमीटर होता है, चौड़ाई जो होती है 2.5 मीटर से लेके 9 मीटर तक का होती है। And height is 25 metre और मोर। और जो उसकी ऊंचाई होती है वो क्या होती है, बहुत ही ऊंचा होता है, 25 मीटर और उससे अधिक होता है। अगला पॉइंट है in an inlet for hot air is placed in the roof of chamber. जो हमारा एटोमाइजर होता है उसके टॉप पर एक इनलेट होता है जहाँ से गर्म हवा आती है। अगला हमारा पॉइंट है a spray disc atomizer is set in the roof. जो एटोमाइजर होता है वो भी DRYING चैम्बर के ऊपर लगा हुआ होता है और जो ड्रॉपलेट होते हैं वो 300 mm तक का उसको तोड़ देता है। जो लिक्विड होता है, जो लिक्विड के ड्रॉपलेट होते हैं, ड्रॉपलेट का साइज कितना कर देता है वो 300 mm कर देता है। रोटेट्स, जो हमारा रूफ होता है, मतलब जो एटोमाइजर होता है वो 3000 से लेके 50,000 RPM तक का राउंड करता है। कोई भी चीज़ जब इतनी गति से वो नाचेगा तो उसके बीच आने वाली कोई भी चीज़ हो वो छोटा छोटा टूट ही जाएगा। तो ये हो गया इसका एटोमाइजर का राउंड। इसका राउंड कितना होता है, 3000 से लेके 5000 RPM तक का ये राउंड करता है। अगला हमारा है bottom of dryer is connected to a cyclone separator. जो बॉटम होता है, जो हमारा DRYING चैम्बर होता है वो एक साइक्लोन सेपरेटर से कनेक्ट होता है, जहाँ पर जो हमारा DRYING मटेरियल है वो जाके इकट्ठा हो जाता है, तो हमारा होता है साइक्लोन सेपरेटर। अब बात करते हैं इसकी वर्किंग की। तो जो वर्किंग है, वर्किंग इन्वॉल्व इन 3 स्टेप। जो स्प्रे ड्रायर है इसकी जो वर्किंग होती है वो 3 स्टेज होते हैं या फिर 3 स्टेप होते हैं DRYING के। पहला होता है atomizer of the liquid. Atomizer का मतलब यही होता है कि जो हमारा लिक्विड है हमारे मटेरियल में जिसको हमको ड्राई करना है, जो उसमें लिक्विड है, उस लिक्विड को छोटे छोटे ड्रॉपलेट्स में तोड़ देना ही कहलाता है एटोमाइजेशन या फिर एटोमाइजर। जिसके थ्रू हम उसको ड्रॉपलेट में तोड़ते हैं वो हमारा होता है एटोमाइजर। और और जब वो छोटे छोटे ड्रॉपलेट में टूट जाता है तो उसे कहते हैं एटोमाइजेशन। आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। Feed is introduce through atomizer. जो फीड होता है यानी जब उसमें हम मटेरियल को डालते हैं तो एटोमाइजर के थ्रू ही डालते हैं। अगला पॉइंट है the selection of atomizer is important. Selection जो हमारा एटोमाइजर होते हैं उसके बहुत ही वेरिएंट होते हैं, तो जो सिलेक्शन होता है एटोमाइजर का वो बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। दूसरा है, अगला पॉइंट है rate of feed is adjusted in such a way that droplets should be dried before reaching the wall. जो हमारी फीड जो होती है उसको हम कंट्रोल कर सकते हैं या फिर एडजस्ट कर सकते हैं। इतना हम फीड करवाते हैं कि जो हमारा मटेरियल है वो चैम्बर की वॉल तक ना पहुंच पाए, उससे पहले जो उसके अंदर का जो लिक्विड है वो छोटे छोटे ड्रॉपलेट में टूट जाए, वही हमारा कहलाता है एटोमाइजेशन। वर्किंग का अगला drying of droplets done by supplying hot air through inlet. जो ड्रॉपलेट्स की ड्राइंग है वो किसके थ्रू होती है? हॉट एयर के थ्रू होती है। अगला पॉइंट है the temperature of air is adjusted in such a way that droplets should be dry before reaching the wall. मतलब जो टेम्परेचर हम अपनी हॉट एयर का इतना एडजस्ट करते हैं कि जो ड्रॉपलेट्स हैं, जो मटेरियल का मॉइस्चर या फिर वाटर है, वो चैम्बर की वाल तक पहुंचने से पहले वो क्या हो, वो वेपर फॉर्म में कन्वर्ट हो जाए और हमारा जो मटेरियल है वो ड्राई हो जाए। अगला इसका स्टेप है, तीसरा स्टेज है recovery of the dried product. यानी ड्राइड सब कुछ तो हो गया, ड्रॉपलेट्स में कन्वर्ट कर लिया, वो हो जाएगा एटोमाइजेशन। हमने उस ड्रॉपलेट्स को ड्राई कर लिया यानी वेपर फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया, तो वो हमारा हो जाएगा drying of the liquid droplets. अब अगला हमारा थर्ड स्टेज है रिकवरी ऑफ ड्राइड प्रोडक्ट, यानी जो हमारा प्रोडक्ट सूख चुका है उसको हम कैसे रिकवर करें। तो पहला पॉइंट हो जाएगा centrifugal force of atomizer drives the droplet to follow helical path. क्या होता है, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के थ्रू क्या होता है, जो हमारा ड्राइड मटेरियल होता है वो नीचे रिसीवर तक का पहुंच जाता है जहां पर हमारा ड्राइड मटेरियल होता है, उसे कहते हैं हेलिकल पाथ। अगला पॉइंट हो जाएगा particle size of the final product range from 2 to 500 mm। जो ड्राइड मटेरियल होता है, जो जिसमें ऐसा मटेरियल जिसमें से मॉइस्चर या फिर लिक्विड पूरा निकल चुका है, उसका जो पार्टिकल साइज कितना होता है, 2 से लेके 500 mm तक का होता है। अगली हमारी हेडिंग है पार्टिकल साइज डिपेंड ऑन, यानी जो पार्टिकल साइज है हमारा फाइनल प्रोडक्ट जो ड्राई होने के बाद निकलता है उसका जो साइज है किस पर डिपेंड करता है। पहला पॉइंट है सॉलिड कंटेंट इन फीड, यानी जिसमें हम जो हम फीड करवा रहे हैं, जिस मटेरियल का हम ड्राई करवा रहे हैं उसमें कितना सॉलिड कंटेंट है, ये पार्टिकल साइज सॉलिड कंटेंट पर डिपेंड करता है। दूसरा है लिक्विड विस्कोसिटी, लिक्विड कितना विस्कस है ये भी जो पार्टिकल साइज है लिक्विड की विस्कोसिटी पर डिपेंड करता है। अगला है फीड रेट, जो पार्टिकल साइज हमारा लास्ट में हमें ऑब्टेन होगा मिलेगा वो डिपेंड करता है फीड रेट पर, यानी कितनी तेज़ी से हम उसमें मटेरियल को इक्विपमेंट में डाल रहे हैं। अगला है particle size depend on disc speed, यानी जो उसका एटोमाइज़र है उसकी स्पीड पर डिपेंड करता है कि पार्टिकल साइज कितना होगा। अब बात करते हैं यूजेस की, कि स्प्रे जो हमारा ड्रायर है इसके यूज कहाँ कहाँ पर करते हैं या फिर यूज इसका क्यों करते हैं। पहला पॉइंट है to get the product in a better form. इसमें क्या होता है, स्प्रे ड्रायर के थ्रू जो हमारा प्रोडक्ट होता है वो बेटर यानी अच्छी अवस्था में हमको मिल जाता है। अगला एक बेनिफिट है the quantity of material to be dried in large, यानी हम इस इक्विपमेंट के थ्रू हम अपने लार्ज मटेरियल को ड्राई कर सकते हैं एक साथ। अगला पॉइंट है the product is thermolabile, hygroscopic और अंडरगो केमिकल डिकम्पोजिशन। अगर ऐसे कोई केमिकल, ऐसा कोई मटेरियल है जो थर्मोलेबाइल है, हाइग्रोस्कोपिक है और केमिकल को डिकम्पोज जल्दी कर देता है, ऐसे हम मटेरियल को अपने स्प्रे ड्रायर में आसानी से ड्राई कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें और चैनल को Subscribe कर लें और इसको अपने दोस्तों के साथ भी Share करें।